नमस्कार, कार्यक्रम Afsarnama में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और Afsarnama में आज हमारे साथ एक ऐसे मध्य प्रदेश कैडर के युवा आईपीएस ऑफिसर हैं जिनके साथ एक बहुत ही अपराइट और एक ऐसे अफसर की छवि उनके करियर के आरंभ से ही उनके साथ चल रही है जो दबावों के आगे झुकते नहीं हैं, वो किसी भी तरह के प्रेशर हो, हालांकि ये उनकी ड्यूटी का हिस्सा है, ये उनके कर्तव्य का हिस्सा है, लेकिन इसके बाद भी हमने देखा है कि अपने करियर की शुरुआत में इस तरह के बड़े-बड़े प्रसंग जो सामने आते हैं चैलेंज बनकर, उनसे भिड़ना बहुत कम युवा ऑफिसर हैं, बहुत कम अगर शब्द मैं ना भी प्रयोग करूं तो आप ये कह सकते हैं कि बहुत बड़ी संख्या में ऐसे युवा ऑफिसर हमको कम दिखते हैं जो अपने करियर में इस तरह से इन चुनौतियों से रूबरू होते हैं। अगर मैं बात करूं उनकी तो उनकी शुरुआत पुलिस अधीक्षक के तौर पर बालाघाट से होती है, जहां करीब करीब 35 लाख के एक इनामी नक्सली को गिरफ्तार करके वो सबका ध्यान अपनी तरफ खींचते हैं। और ये सब कुछ भी इंटेलिजेंस ऑपरेशन के तहत होता है, यानी सब कुछ गोपनीय सूचनाओं के आदान प्रदान के तहत वो इस ऑपरेशन को अंजाम देते हैं और वहाँ काफ़ी उनकी चर्चा होती है उनकी कार्यशैली की। फिर वो आते हैं कटनी, यहाँ हवाला रैकेट का एक ऐसा बड़ा मामला वो उजागर करते हैं, पकड़ते हैं उसको, जिसके बड़े ही हाई प्रोफाइल कनेक्शंस हैं और राजनीतिक तंत्र भी उससे हिल जाता है, क्योंकि एक प्रभावशाली राजनेता उस मामले की जद में आते हैं और ये मामला मध्य प्रदेश ही नहीं बल्कि राष्ट्रीय स्तर पर भी सुर्खियों में आता है। इसके बाद वो उनका ट्रांसफ़र होता है, जिसको लेकर कटनी में आम लोग बहुत उद्वेलित होते हैं, वो सड़कों पर निकल आते हैं कि एक ऐसा ऑफिसर जिसने बहुत बेहतर काम किया है उनको कटनी से क्यों बाहर भेजा जा रहा है। तो मुलाकात करिए 2010 बैच के आईपीएस ऑफिसर और पुलिस अधीक्षक की जिम्मेदारी निभाने वाले गौरव तिवारी साहब से। बहुत स्वागत करता हूं गौरव जी। पहले तो हम आपकी पृष्ठभूमि के बारे में जानना चाहेंगे और आप बड़े गर्व से अपनी पृष्ठभूमि के बारे में बात करते हैं कि एक किसान परिवार से हैं, उत्तर प्रदेश के बनारस के पास के, और आप बहुत ताकत से ये भी बताते हैं कि किस तरह से एक सामान्य परिवार से निकलकर आपने देश की एक सर्वश्रेष्ठ सेवा को चुना है। तो कैसे ये सपना मन में था, क्या चैलेंजेस थे एक ग्रामीण पृष्ठभूमि से आने वाले युवक के सामने, और किस तरह का अंदर मनोबल और नैतिक ताकत रही आपके भीतर?
जैसा आपने बताया, मैं बनारस का रहने वाला हूँ और बनारस से करीब 30 किलोमीटर दूर मेरा गांव है, वहाँ का रहने वाला हूँ।
जी।
तो आ, मेरी प्रारंभिक शिक्षा तो गांव से ही हुई और आ, सिविल सर्विसेज में और पर्टिकुलरली आईपीएस में आने का सपना जो मेरा था ये बचपन से ही मैंने देखा था। इसके पीछे मेरी ग्रैंड मदर और मेरी मदर का बहुत बड़ा रोल है, जिन्होंने यूनिफॉर्म के प्रति और जो समाज में घट रहे अपराधों के प्रति किस तरह एक जिम्मेदार रोल होना चाहिए हम लोगों का, इसके लिए प्रेरित किया उन्होंने।
जी। जी।
और अगर मैं बताऊं तो मेरा जो प्रारंभिक शिक्षा थी वो गांव से ही हुई मेरी दसवीं तक। तो पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छा नहीं था मैं।
अरे, लेकिन आप तो आईआईटी कानपुर तक पहुंचे।
<laughs> पढ़ाई लिखाई में
जी।
लेकिन मैं शुरू में नौवीं दसवीं तक बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया।
हम्म
तो उसके बाद लेकिन जब मैं इलेवन ट्वेल्थ करने के लिए लखनऊ गया <clears throat> तो सही बताया जाए तो मेरे पास जिसको बोलते हैं ना कि हाँ ये बहुत अच्छा कैरियर है, बहुत अच्छा बेस लेके आए हैं, ऐसा कुछ भी नहीं था।
हम्म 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 हम्म
लेकिन मेरे अंदर कॉन्फिडेंस बहुत था।
हाँ हाँ
जैसे बोलते हैं ना शायद कि लंबी रेस का घोड़ा शुरू में धीरे दौड़ता है <laughs> तो कुछ ऐसे ही रहा।
<laughs> जी। हाँ।
शुरू में मैंने कभी पढ़ाई नहीं किया क्योंकि गांव का माहौल था, तो गांव में हर चीज़ करते थे हम लोग, चाहे वो खेती में मदद करना हो, चाहे घर के काम में मदद करना हो, हर चीज़ करते थे।
जी।
तो पढ़ाई को ज़्यादा समय नहीं दे पाते थे। लेकिन लखनऊ जब गया मैं तो वहाँ पर फिर मैंने कंसंट्रेट करके दो साल खूब पढ़ाई किया और पीछे मुड़ कभी नहीं देखा मैं।
हम्म
तो जो मेरी वीकनेस थी, चाहे वो गणित हो चाहे इंग्लिश हो, वो सब मेरा स्ट्रेंथ बन गया है।
क्या बात।
हाँ, दो साल मैंने खूब अपने वीकनेस को पहचाना कि कहाँ मैं कमज़ोर हूँ और उसके पीछे मैं हाथ धो के पीछे पड़ गया और फिर मैं आईआईटी में पहुँच गया।
हम्म हाँ।
तो जो कहते हैं चुनौतियों से मैंने कभी समझौता नहीं किया और उनसे कभी डर के भागा नहीं।
हम्म हम्म
और यही मैं सबको बोलता भी हूँ कि अपने अंदर की कमियों को पहचानो और उसको दूर करने का प्रयास करो। और मैं हमेशा लोगों को मोटिवेट करता हूँ इस चीज़ के लिए कि आप किसी का सहारा मत लो, आप खुद खुद देखो क्या कमियाँ हैं और उस पर खुद प्रैक्टिस करो, मेहनत करो, टाइम डिवोट करो, तो आप सफलता मिल जाएगी आपको।
हम्म
बजाय कि कोचिंग ट्यूशन ये सबके भागने के, खुद बनने का प्रयास करो।
हम्म ये ये आपने बड़ी बड़ी दिलचस्प बात की। मुझे लगता है कि एक बड़ा मंत्र है, हम में से कई लोग ये मान लेते हैं कि नहीं ज़िंदगी ख़त्म है, ये हमसे नहीं हो पाएगा। जो आपने कहा वो आत्मविश्वास तो आपके भीतर रहा, लेकिन ये अपनी कमियों को पहचानना ये बड़ा कठिन काम है, क्योंकि आप नार्सिसिस्ट इफेक्ट इतना होता है, इतना आत्ममुग्धता होती है, इतना अपने से प्रेम होता है कि ना हम अपने को गलत ठहराते हैं, ना अपनी कोई मानते हैं कि हमारे भीतर ये कमजोरी है। ये आपने क्या क्या मंत्र ढूंढा इसका?
इसके पीछे मैं बताऊँ कारण क्या है कि मेरी जो ग्रैंड मदर है वो मुझे एक बहुत अच्छी बात बोलती थी।
हम्म हम्म
आ, उनका कहना था कि अगर तुम्हें लाइफ में आगे बढ़ना है, सक्सेसफुल बनना है लाइफ में, तुम कभी किसी को अपना गुरु मत बनाओ, तुम्हारा तुमसे अच्छा गुरु कोई नहीं हो सकता।
हम्म क्या बात है, क्या बात, बहुत बढ़िया।
उनका कहना था कि आपके अंदर जो कमियां हैं वो सिर्फ आपको पता है।
हम्म गौतम बुद्ध भी यही कहते हैं, अपना दीपक स्वयं बनाओ।
यस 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 तो बोलते अगर किसी और को अगर तुम अपना गुरु बनाओगे, तुम तुम्हारी सिर्फ उन्हीं कमियों को दूर कर सकता है जो उन्हें दिखाई देगा, लेकिन तुम्हारे अंदर का असली चोर जो है वो सिर्फ तुम्हें पता है।
जी। हम्म
जिस दिन तुमने उस पर कंट्रोल कर लिया फिर तुम्हारा कोई बाली बाका नहीं कर पाएगा।
क्या बात है, क्या बात है। हम्म हम्म
और मैंने यही चीज़ अपनाया, इसी का फॉलो किया मैंने।
हम्म
अगर मेरी गणित कमजोरी थी, इंग्लिश कमजोरी थी, तो मैंने उसको माना कि हाँ मेरा कमज़ोर है, मुझे इस पर टाइम डिवोट करना है और मैं प्रैक्टिस करूँगा और मैं एक दिन इस पर फ़तेह हासिल करके रहूँगा <laughs> और इसी पथ पे चलता रहा मैं।
हम्म क्या बात है, क्या। जी जी। अंग्रेजी का हवा बड़ा उन हिंदी भाषी राज्यों के विद्यार्थियों के मन में बहुत होता है जो या तो कस्बाई बैकड्रॉप से आते हैं या फिर ग्रामीण पृष्ठभूमि से आते हैं। इससे किस तरह की लड़ाई रही? हालांकि बहुत आसान है ये। जी।
इसमें मैं ज़रूर बताना चाहूँगा युवाओं को कि इंग्लिश को लेके अनावश्यक हवा बना हुआ है, जबकि मेरा ये मानना है कि English is just a mode of communication. भले ही मैं गलत इंग्लिश बोल रहा हूँ, लेकिन मैं अपनी भावनाओं को जो व्यक्त करना चाहता हूँ और आप समझ गए, यही पर्पज़ है, यही है बस।
आप समझ ये ये भाषा का उद्देश्य भी यही
इतना तो उतना सीख लें हम, बहुत सफिशिएंट है, उससे ज़्यादा हमको जरूरत भी नहीं है।
जरूरत नहीं है, ठीक बात है। और उसको कोई ग्रंथि या हीन भावना बनाने की भी कोई आवश्यकता नहीं।
कभी नहीं, कभी नहीं।
जी, ये भाव कैसे मन में आया? आईआईटी कानपुर में सिलेक्शन के बाद क्या आपने जॉब भी किया कहीं निजी क्षेत्र में?
यस, मैंने जॉब भी किया था लगभग दो साल प्राइवेट सेक्टर में।
प्राइवेट सेक्टर में काम फिर, लेकिन वर्दी का ये जो एक सपना था, एक एक फोर्स में आने का जो सपना था, वो ग्रैंड मदर यानी दादी और माँ दोनों के मन में ये था कि आप पुलिस में आए?
जी। यस यस, उनका था। और घर का माहौल मेरा ऐसा था ना कि इसमें हम लोग का बैकग्राउंड बहुत मैटर करता है सर्विसेज में आने के लिए। तो जो मेरा गांव है वो ऐसे माहौल, ऐसे वातावरण से घिरा हुआ है ना जहाँ पर आपराधिक प्रवृत्ति के लोग ज़्यादा रहते हैं।
हम्म। ओ।
मतलब उसमें कई सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने बहुत अपना अपराध की दुनिया में बहुत नाम कमाया।
हम्म हम्म।
तो वैसे में ही एक आईपीएस ऑफिसर थे जिनकी पोस्टिंग हुई थी।
हम्म।
मेरा जो गांव है वो गाजीपुर ज़िले से लगा हुआ है, तो उस वक्त वहाँ नई नई पोस्टिंग हुई थी, तब मैं शायद होश भी नहीं संभाला था, लेकिन उन्होंने जैसा काम किया उसके बाद वो उधर उस क्षेत्र में काफ़ी चर्चा का विषय बना।
अच्छा अच्छा। हम्म। हम्म।
वो आईपीएस ऑफिसर थे अरुण झा, यूपी काडर के ऑफिसर है वो।
अच्छा, हाँ।
तो हम लोग काफ़ी सुनते थे उनके बारे में, आज तक उनसे मिला नहीं हूँ।
हाँ, अभी भी वो सर्विस में है।
<laughs> अभी भी है वो, यस अभी भी है वो जी।
हाँ, अरुण झा जी। हाँ।
लेकिन अब तो काफ़ी सीनियर हो गए होंगे, डीजी डीजी रैंक के हैं। तो लेकिन वो काफ़ी चर्चा का विषय था वहाँ पर, क्योंकि गाजीपुर अपने आप में नारकोटिक्स का, अफीम की खेती होती है तो उसका तस्करी, इन सब चीज़ों में बहुत सारे लोग लगे रहते थे। उनके खिलाफ जो काम किया उन्होंने, तो उससे वहाँ से प्रेरणा मिली हाँ, कि हमें भी कुछ करना चाहिए और हम लोग अगर ठान लें तो अपराधों पर पूर्णतः अंकुश पाया जा सकता है। और ऐसा नहीं कि हम कहें कि नहीं हमको हज़ारों लोगों का फोर्स चाहिए, और एक आदमी सिंपल जो टॉप पे बैठा हुआ है वो बस ऐसी धारणा बना ले कि अपराधों पर अंकुश लगाना है, तो मुझे लगता है कानून से बड़ा कोई नहीं, और ये ठान लेने मात्र से ही चीज़ें सुधर जाती हैं।
जी जी। हम्म। जी जी जी। तो मतलब जो अरुण जी का आपने जिक्र किया, ये कहीं एक रोल मॉडल या हीरो की तरह आपके मन में हमेशा रहे।
यस, हमेशा रहे। और उनको मेरे फैमिली के लोगों ने भी काफ़ी मतलब प्रोजेक्ट किया, हाँ, मतलब हमेशा कि ऐसा करो।
हम्म हम्म।
और फिर यूनिफॉर्म का अपना अलग एक चार्म रहता है, यूनिफॉर्म से आपको पहचान मिलती है।
अच्छा। जी।
मेरे ग्रैंड मदर का हमेशा कहना था कि लाइफ में ऐसा काम करो जिससे लोगों को आप न्याय दिला सको, दूसरा चीज़ आपकी कलम में ताकत हो जिससे लोग आपसे एक उम्मीद अपेक्षा से आए, तो उनके प्रति हम अपना जिम्मेदारी, जवाबदारी और जिम्मेदारी से निर्वहन कर सके ड्यूटी। ऐसा जॉब करना, ऐसा नौकरी करना, सेवा के लिए हमेशा प्रमोट किया उन्होंने।
गौरव जी, आप जब से सेवा में आए हैं, कुछ ऐसे मसले लगातार सामने आते रहे हैं जो बहुत ही ताकत से झकझोरने वाले मसले होते हैं। ये आपका आत्मविश्वास तो हमने देखा है कि वो बहुत प्रबल है, लेकिन जब आप चुनौतियों से रूबरू होते हैं, चाहे वो नक्सली हो, चाहे वो हवाला रैकेट हो, या कई बार पॉलिटिकल फ्रेटर्निटी से आने वाला प्रेशर हो, इन दबावों के बीच में परामर्श भी मिलता होगा शुभचिंतकों का कि Gaurav you are too young, क्यों इन सब चक्करों में पड़ रहे हो आप, आप अभी तो स्ट्रेट चलो, सबके दोस्ती करके चलो, मित्रता करके चलो, काम अपराइट होकर करो, लेकिन बहुत ज़्यादा ऐसे बड़े मसलों पर हाथ नहीं डालो। ये जो भीतर की एक ताकत है, क्योंकि कहा जाता है कि ऐसे में आपके करीब के लोग जो हैं वो बहुत कम होते हैं जो आपके कंधे पर हाथ रखते हैं, आलोचना करने वाले अधिक होते हैं। इस इन हमलों से आप कैसे जूझते हैं?
जो आपने ये बात बताया कि ऐसे चुनौतियों से जूझते वक्त मोस्ट ऑफ द टाइम हम अकेले होते हैं, ये बात बिल्कुल सही है आपका, और मैंने भी कई बार ऐसा महसूस किया।
बिल्कुल।
लेकिन मेरे मन में हमेशा ये चीज़ रहता है कि जिन सपनों को लेकर हम इस सेवा में आए हैं और प्लस मेरे माता पिता ने जो शिक्षा, जो परवरिश, जो संस्कार दे के मुझे भेजे हैं, कल को उनको पता चले कि नहीं एक ऐसा बड़ा अपराधी था जहाँ पर जिसके खिलाफ कार्य करने की ज़रूरत थी तो गौरव ने समझौता कर लिया, तो कितना उनको अंदर से तकलीफ़ होगा। तो मैं ये मान के चलता हूँ, अपना पूरा जीवन मैंने इसीलिए रखा है कि मेरे माता पिता ने जो जो संस्कार और जो सपने देकर मुझे भेजा है मैं उस पर खरा उतर सकूँ। तो मैं अकेला ज़रूर होता हूँ, लेकिन मैं गलत नहीं होता। मुझे मालूम है कि सच्चाई मेरे साथ है। आज नहीं कल लोगों को पता चलेगा तो लोग कहेंगे नहीं यार ज़रूरत पड़ा तो साहब ने करके दिखाया। और इसमें मेरा कोई पर्सनल नहीं होता है। मैं कोई भी काम करता हूँ तो ऐसा नहीं जाता ही कि मुझे टारगेट किया कि इसको करना है, उसके खिलाफ करना है, नो। मेरा ये मानना है कि मैं सीधी लाइन चल रहा हूँ, कानून की भाषा समझता हूँ, कानून का पालन करता हूँ। तो जो भी आदमी सीधी लाइन के अलावा चलेगा तो ज़रूर मुझे कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट करेगा वो, तो ऑटोमेटिक वो फंस जाता है। इस तरह की कार्यशैली रहती है, तो उसमें फंस जाता है और फिर और फंस जाता है तो फिर मैं समझौता नहीं कर पाता।
फंस जाएगा। जी।
मेरे साथ एक कमजोरी कहिए चाहे मेरी ताकत कहिए कि मैं फिर उसके बाद लोग सुझाव, लोग सजेशंस मैं नहीं सुनता। फिर मैं कहता हूँ नहीं यार, जब मेरे पास एविडेंस है तो फिर तो मैं कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकता।
जी जी, फिर पीछे नहीं।
तो एविडेंस बेस्ड कार्रवाई करता हूँ मैं जहाँ भी रहता है। और इसमें ये बात सही है कि आ, कई बार लोग ऐसे शुरू के करियर में कहते हैं, लेकिन अब तो मुझे लगभग चार साल से ज़्यादा हो गया एसपी बनने हुए और पुलिस सेवा में लगभग आठ नौ साल का हो गया, तो अब लोग तो फ़ोन भी नहीं करते। लेकिन शुरू में ज़रूर लोग सोचते हैं कि शायद ये मोल्ड हो जाए, चेंज हो जाए, बदल जाए, तो लोग बताने का प्रयास करते हैं। लेकिन अपना जो आइडियल सेट है अपने, तो फिर समझ जाते हैं लोग कि इसको बोलना बोलना बेकार है।
<laughs> आ, आ, ये जो प्रेशर है, इनसे जूझने का एक मैकेनिज़्म तो आत्मविश्वास की बहुत मजबूत गुफा से निकलता है कि आपके भीतर अगर आत्मविश्वास हो और आपको लगे कि आप जो कर रहे हैं वो आप दुरुस्त कर रहे हैं। इस सेवा में आने के बाद आपका उत्साह तो हमने देखा ही है, आ, फिर भी इन दबावों से जूझते हुए क्या कभी लगा कि दुनिया बड़ी निर्मम भी है, बड़ा बड़ा प्रेशर भी आता है, या आपको लगा कि आपने अपने अंतर के मैकेनिज्म को इतना स्ट्रांग किया हुआ है कि आपको मालूम है कि ऐसा तो होगा, जब मैं कर्तव्य के पालन पर चलूँगा, लॉफुल तरीके से एक्ट करूँगा तो ये चैलेंजेस आएंगे?
अगर मैं प्रेशर की बात करूं तो ये प्रेशर मेरा मानना है कि जो ऑफिसर्स प्रेशर महसूस करते हैं ये उनका खुद का क्रिएट किया हुआ है।
बहुत अच्छी बात कही आपने।
हमें ऊपर से प्रेशर कोई नहीं, मैं तो मेरा कोई प्रेशर नहीं है, मेरा कोई फ़ोन नहीं करता है।
यस, जी। जी। हाँ।
मैं जो भी बोलते हैं प्रेशर, मतलब काय का प्रेशर, कोई प्रेशर नहीं मेरे पास, मेरे ऊपर है।
<laughs> जी।
लोग प्रेशर में बात अलग है जो आपराधिक गतिविधियों में हो, लेकिन मेरे ऊपर कोई प्रेशर नहीं है। और मेरा तो ये मानना है कि हम लोग भले ही सिस्टम को, पॉलिटिकल सिस्टम को ब्लेम करते हैं, लेकिन फॉल्ट तो अपना है, कलम तो हमारे पास है, कानून तो हमें एग्जीक्यूट करना है।
यस, ठीक बात है। जी।
तो हम लोग क्यों दबाव में आते हैं? क्योंकि हम वहाँ पर अटैच है अपने आप को, सोचते हैं कि नहीं मुझे यहाँ रहना है, मुझे यहाँ पर अपना चार साल बिताना है, तीन साल बिताना है, तो हम कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। अगर हम लोग ये मान के चले कि ठीक है, जैसे मान लीजिए मेरा तो मानना है कि मैं आईपीएस के लिए आया हूँ, मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं कि मुझे सिर्फ एसपी यहाँ रहना है या वहाँ रहना है, जहाँ रहूँगा आईपीएस रहूँगा, इस भाव से मैं नौकरी करता हूँ और कहीं मेरा कोई वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं रहता है, तो इसलिए मैं कोई प्रेशर महसूस नहीं करता। कोई बार फ़ोन भी करता है तो मैं बता देता हूँ भाई कानून तो ऐसा कहता है और मैं कानून से बंधा हूँ, इसलिए मैं आपकी कोई मदद नहीं कर पाऊँगा। तो कुछ दिन बाद वो समझ जाते हैं कि यस यस, तो प्रेशर कोई नहीं रहता है।
क्लियर हो जाती है चीज़ें। तो मुझे आपकी बात से याद आया कि आप ही की फ्रेटर्निटी के एक सीनियर ऑफिसर की, मतलब मुझे बहुत आश्चर्य है कि जो अच्छी चीज़ें हैं, अच्छे लोग शायद एक जैसा सोचते हैं, जो एक कहावत भी है। एक और जो बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल मुझे लगता है कि अभी आप बहुत युवा हैं और बहुत लंबा आपका करियर है, भौतिक आकर्षण के प्रति जीवन में ज़रूरी चीज़ें हों, ये तो हमारे मन में इच्छा रहती ही है, लेकिन कई बार जब आपके पास कोई ताकतवर अचीवमेंट आप हासिल कर लेते हैं, जैसे आपने किया है, जहाँ बहुत सारे प्रलोभन हैं, लोग आ के निवेदन भी करते हैं कि साहब ये तो ये तो होता ही है साहब, जैसे अंग्रेज़ों के ज़माने से एक दस्तूरी की परंपरा है कि बकेट्स लेके लोग खड़े हो जाते हैं। इन प्रलोभनों से कैसे निपटा जाए, क्योंकि ये भी एक बड़ा चैलेंज है अखिल भारतीय सेवा में आने के बाद या किसी भी जीवन के मकाम पर, आप इंडस्ट्रियलिस्ट हों, डॉक्टर हों, जर्नलिस्ट हों, ये प्रलोभन आपके सामने आते ही हैं, इनसे कैसे लड़ा जाए?
एक तो जो मैंने अपना जीवन जीने की शैली मेरी है, मैंने हमेशा नीड बेस्ड लाइफ जिया है, सिर्फ जो ज़रूरत है बस उतना ही रखना हमेशा।
ग्रीड को, लोभ को हटाया है, आवश्यकता को प्राथमिकता दी।
बिल्कुल आवश्यकता हो।
जी।
और कई बार आप देखेंगे ना, बहुत सारे लोग जिनके पास है भी बहुत कुछ, मैं तो उनको हमेशा ही कहता हूँ कि बहुत सारी चीज़ें आपने रख ली हैं, लेकिन आप वो देखो यूज़ कितना कर रहे हो। घर में करीब सेवेंटी परसेंट एटी परसेंट चीज़ें ऐसी रहती हैं जो साल में कभी एक बार दो बार यूज़ करते हैं आप, <laughs> लेकिन आपने अपनी ग्रीड के कारण खरीद लिया उसको लग्जरियस लाइफ लाइफ जीने के लिए।
जिनका उपयोग खरीद लिया।
और इससे न सिर्फ आप कमज़ोर होते हैं मोरली, बल्कि आप वो कहीं ना कहीं आपका कॉन्फिडेंस भी लूज़ होता है। और जो इस तरह का करप्शन का माहौल रहता है, उसमें मैं बहुत हद तक ये भी मैं कहता हूँ कि behind every corrupt person there is a greedy family. हर भ्रष्ट अधिकारी के पीछे एक लालची परिवार होता है। तो अगर हमारा परिवार हमारे साथ है, मेरी वाइफ, मेरे बच्चे या मेरे माता पिता इस चीज़ को महसूस करते हैं, वो मुझे मोटिवेट करते हैं कि नहीं बेटा ऐसा कोई काम मत करना जिससे कि तुम्हारे ऊपर या हम लोग के ऊपर कभी दाग आए। हाँ, तो एक वो भी उनका मोरल सपोर्ट रहता है। तो मैं कभी इस तरफ अट्रैक्ट होता ही नहीं, मेरे लिए कोई आकर्षण का विषय नहीं, मेरे लिए ये सब चीज़ें बल्कि लगता है कि ये अपने मतलब अपना गड्ढा खुद खोदने लायक है, मतलब अपना कब्र खुद खोद रहे हो आप।
यस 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 ये बहुत बहुत मुझे लगता है एक बड़ी ज़बरदस्त लर्निंग है कि हर लोभ के पीछे या हर करप्शन के पीछे एक लोभी परिवार जिम्मेदार होता है। कई बार शायद ऑफिसर के ऊपर प्रेशर वो खुद नहीं चाहता है, लेकिन क्या उसका परिवार, ये बड़ा सवाल है, एक बड़ा आपने सवाल भी खड़ा किया है कि चाहे वो पत्नी हो या पेरेंट्स हो या बच्चे हों, कहीं ये, कहीं उनकी तरफ से तो दबाव नहीं है कि पैसे लाइए पैसे लाइए, हमारी नीड्स बहुत बड़ी हैं। सर्विस में चलते हुए, आगे बढ़ते हुए कभी ये बात मन में, खैर वर्दी के प्रति तो आपका आकर्षण बहुत गहरा शुरू से ही रहा है, लेकिन कभी आपके कई मित्र जो आईआईटी कानपुर के होंगे वो बहुत ही पैसे, ल्यूक्रेटिव ऑफर्स, जॉब अब्रॉड, तो कभी मन में लगा आने के बाद कि अगर आईआईटी कानपुर में ही बना रहता तो अमेरिका भी जा सकता था, इधर भी जा सकता था?
नहीं, जाने का तो कहीं ऐसा मतलब आकर्षण नहीं रहा है, लेकिन ये ज़रूर पुलिस की नौकरी में या इन सेवाओं में कई बार ऐसा महसूस होता है कि हम लोग अपना परिवार से और समाज से काफ़ी कट जाते हैं। समाज से मतलब मेरा है, मेरा जो अपना ओरिजिनल बैकग्राउंड है, गांव है, फैमिली है, रिलेशंस है, उनसे वो थोड़ा कट जाते हैं हम लोग और अपने परिवार के लिए या अपने दोस्त दोस्त मित्रों के लिए समय नहीं दे पाते हैं। ये ज़रूर कभी कभी लगता है। लेकिन जो आकर्षण की बात कहा आपने ना, तो मेरा वर्किंग इस टाइप का है कि मैं अपने आप को हमेशा बिजी रखता हूँ। मतलब मैं 24 घंटे अगर कहा जाए तो 24 घंटे मेरे दिमाग में सिर्फ पुलिसिंग ही चलता है। <laughs> तो मैं इतना समय अपने आप को फ्री नहीं रखता हूँ कि मुझे कभी लगे कि यार वो दोस्त कहाँ है या, या ये कहाँ है। कई बार हो सकता है इसी कारण दोस्त काफ़ी नाराज़गी जाहिर भी करते हैं कि यार तुम ही एक एसपी हो क्या, और लोग नहीं है क्या, ऐसा भी कमेंट सुनने को मिलता है। लेकिन मैं अपने आप को इतना व्यस्त रखता हूँ ना कि कभी मुझे ऐसा नहीं लगता है कि यार मुझे भी वहाँ घूमने जाना चाहिए, यहाँ जाना चाहिए। तो जॉब में ही मैं जो भी चीज़ें हैं वहीं कर लेता हूँ, जहाँ पर पोस्टेड रहता हूँ वहीं अपने पुलिस परिवार के साथ, लोगों के साथ चले जाते हैं कहीं पर।
तो फैम, फैमिली के साथ कैसे ताली, क्योंकि ये तो बहुत ही डीप वर्कहोलिक नेचर है, काम के प्रति आपका ज़बरदस्त आकर्षण है, तो घर में लाइफ पार्टनर आपकी वो उनकी शिकायत नहीं होती?
नहीं, शुरू में ज़रूर शिकायतें थी। हाँ। शुरू में ज़रूर लोगों को लगता है कि यार ये कहाँ गायब रहते हैं, कैसे करते हैं, लेकिन ओवर the years जब वो महसूस करते हैं इन चीज़ों को कि नहीं इनके सिर्फ सेवा के लिए डिवोटेड है और कहीं इनका कोई ऐसा गलत चीज़ें नहीं है, तो वो लोग भी सपोर्ट करते हैं, वो भी इस चीज़ को समझते हैं और अप्रिशिएट करते हैं। और मुझे लगता है कि जब ऐसी चुनौती की समय आती है, आते हैं जब भी, तो वो एक स्तंभ के रूप में खड़े रहते हैं और उनका यही विश्वास जो मेरे प्रति है ये मुझे एक शक्ति प्रदान करता है। तो शुरू में ज़रूर लगता है ऐसा लोगों को, लेकिन अगर वाइफ मैच्योर है, चीज़ों को समझ रही हैं, बाल बच्चे समझ रहे हैं, तो अच्छा रहता है, फिर कोई दिक्कत नहीं आती है। और फिर उसी में से हम लोग समय भी निकालते हैं उनके लिए भी।
जी जी जी। तो कभी आ, उनकी तरफ से, पत्नी की तरफ से कभी कोई इशू नहीं रहा इसको लेकर?
नहीं, शुरू में ज़रूर, शुरू में ज़रूर जब 2012 में हुआ, तब ज़रूर उनको लगभग एक डेढ़ साल ऐसा लगा होगा जो मैं महसूस करता हूँ, लेकिन अब तो बिल्कुल ऐसा नहीं है।
शुरू में रहा। बहुत व्यस्त जो पति होते हैं उनके लिए एक सलाह और सुझाव अक्सर लोग देते हैं जो अनुभवी हैं। उनका कहना है कि पत्नी को बहुत अच्छे से सुनना चाहिए, उनको रिएक्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो आपके लिए बहुत कंप्रोमाइज़ कर रही हैं, आप अपने काम में मशगूल हैं, वो आपका हाउस मैनेज कर रही हैं, आपके बच्चे, उन सब की परवरिश अच्छे से, और आपको भी एक तनाव मुक्त एनवायरनमेंट दे रही हैं काम करने के लिए। तो ये क्या आप बहुत अच्छे लिसनर हैं घर पर?
यस, हंड्रेड परसेंट लिसनर ही हूँ मैं। <laughs> घर पे मैं ज़्यादा बोलता नहीं, बस सुनता हूँ उनकी बातें,
जी। वाह वाह, ये ये बहुत अच्छी बात है, ये वो बहुत ज़रूरी है ये।
और बहुत ज़रूरी भी है। आपने जो कहा ना, बिल्कुल सही बात कहा आपने, मैं इससे बिल्कुल
जी जी। आखिरी सवाल की तरफ मैं आ रहा हूँ। किस तरह से अपने आगे के जीवन को आप देखते हैं और उन विद्यार्थियों से भी आप क्या कहेंगे जो अपने को कई बार बहुत इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में ले जाते हैं हर लिहाज से, अखिल भारतीय सेवाओं की तैयारी करते हुए या करियर में आने के बाद उनको लगता है कि this is not my cup of tea, मेरे लिए नहीं बना था, मैं तो फंस गया, मैं पहले ही वाले उसमें अच्छा था। टेक्निकल बैकग्राउंड से आने वाले विद्यार्थियों के लिए ख़ास तौर पर क्या लगता है, किस तरह का वो एक आत्मविश्वास और तैयारी करें अगर ऑल इंडिया लेवल के कंपटीशन की, तो किस तरह से करें?
पर्टिकुलरली जो सिविल सर्विसेज हैं इनके लिए मैं कहना चाहूँगा युवाओं को कि इधर वही लोग आए जिनका इंटरेस्ट हो पहले तो। दूसरा क्या है कि पुलिसिंग या अन्य सर्विसेज के लिए एक डिफरेंट टाइप ऑफ एटीट्यूड चाहिए, या अब ज़माना काफ़ी बदल गया है। मैं पिछले चार पाँच सालों से जो अनुभव कर रहा हूँ ना, अब अगर आप जो अंग्रेज़ों के टाइम पर माई बाप कल्चर था उस चीज़ को माइंड दिमाग में लेके अगर आ रहे हैं तो आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे सिस्टम में। अब ज़माना सोशल एक्टिविज़म का है, बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया जनता बहुत जागरूक है और हम लोग एकदम ट्रांसपेरेंट माहौल में रहते हैं। अब ज़माना ट्रांसपेरेंसी का आ गया है, तो कई बार ऐसा होता है कि ऑफिसर्स फ्रस्ट्रेटेड फील करते हैं, क्योंकि अगर जहां आपके मन में डबल माइंड हो रहा है कि आप कर दिखाना कुछ चाह रहे हैं और कर कुछ रहे हैं, तो आप बहुत जल्दी एक्सपोज हो जाते हैं और वो बहुत फ्रस्ट्रेटेड फील करते हैं। तो ऐसे में अगर आपकी जो इंटीग्रिटी या जो हम लोग चीज़ों को लेकर सर्विस की तैयारी करते हैं, अगर उसको लेकर ही आपको थ्रू आउट करियर में काम करना है, तब तो ये सर्विसेज बहुत अच्छी हैं, क्योंकि इससे हम जनता को पर्टिकुलरली ऐसे लोग जिनको जिनके लिए कहा जाए कि एक उम्मीद की किरण बन के आते हैं हम लोग, उनकी अपेक्षाओं पर खरे उतर सकते हैं हम लोग। तो ईमानदारी और जो देशभक्ति जनसेवा का मोटो है उसको लेकर आएँ और उसी को लेकर कार्य करें, तो इससे अच्छा कोई सर्विस नहीं है। और जो युवा इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स या इन सब चीज़ों से ग्रसित है उनके लिए बताना चाहूँगा, सिविल सर्विसेज की सेवा ऐसी है कि इसमें किसी का भी हो सकता है। इसके लिए बताऊँ, कई सारे एग्जाम्पल ऐसे हैं जहाँ मेरे साथ के लोग आ, कोई बारहवीं में फेल हो गए, कोई हाई स्कूल में फेल हो गए, दो दो तीन तीन साल फेल हुए हैं लोग, लेकिन फिर भी सिविल सर्विसेज में क्वालिफाई कर जाते हैं वो। क्योंकि यहाँ पर सिर्फ आपका एक नॉलेज टेस्ट नहीं होता है। आप ये कहिए कि बहुत ज्ञान के धनी है, ऐसे आदमी की ज़रूरत नहीं है। यहाँ ऐसे आदमी की ज़रूरत है जो कि सिस्टम से जूझा हो, गरीब गरीब अभाव में जिया हो, ऐसे परिवेश से निकल के आया हो, ताकि जो आपके सामने फरियाद लेके आए उसकी समस्याओं को आप समझ सकें, उससे आप रूबरू हो सके और उनकी समस्याओं को तत्काल न्याय दिला सके, उनकी समस्याओं को दूर कर सके, तो ऐसे आदमी की ज़रूरत ज़्यादा रहती है। और युवाओं को मैं कहना चाहूँगा कि जो सिविल सर्विसेज है इसमें तो बहुत लिमिटेड सीट है, मुश्किल हज़ार सीट है, एक हज़ार सीट है, जिसमें लोग ज़्यादातर लोग आईएएस और आईपीएस बनना चाहते हैं। तो उसमें आने के लिए आपको लगभग ढाई सौ तीन सौ के अंदर आना पड़ता है, रैंक लानी पड़ती है, तो बहुत टफ है। मुझे लगता है कि मे, मेरा सुझाव उनसे यही है कि आप आईएएस या आईपीएस इस सब के पीछे मत भागो, आप तो सबसे पहले एक अच्छा इंसान बनो। अच्छे इंसान की ज़रूरत ज़्यादा है बजाय, क्योंकि अब अच्छा इंसान ने कई लोग सेलेक्ट हो जाते हैं, यूपीएससी का सिलेक्शन प्रोसीजर भी ऐसा है, किसी का भी हो जाता है। तो हम लोग महसूस करते हैं, कई बार लोग आते हैं कि साहब ये थ्रू आउट फर्स्ट डिवीजन रहे हैं, गोल्ड मेडलिस्ट है, अब वो उनके सामने फरीद आदमी, गरीब आदमी फरियाद कर रहा है, गिड़गिड़ा रहा है, वो सुनने को तैयार नहीं है। तो इससे अच्छा तो आप ना आए होते, अदरवाइज आपकी वैल्यू अगर आप इन जो अपेक्षाएं आपसे की जाती हैं उनको लेकर आप नहीं आए तो आपकी वैल्यू तो उस चेयर के बराबर भी नहीं जिस पर आप बैठे हैं। तो युवाओं को पहले मैं प्रेरणा दूंगा कि आप पहले एक अच्छा इंसान बने और एक जागरूक इंसान बने, एक संवेदनशील इंसान बने। इन सब चीज़ों को लेकर अगर आप सिविल सेवाएं में आएंगे तो ज़रूर ही हम लोग जो लक्ष्य हमारा है राष्ट्र निर्माण का या उसमें सहभागीदारी करने का, तो अच्छा रहेगा।
जी, बहुत अच्छी बात कही गौरव जी आपने, और बहुत शुभकामनाएं हमारी तरफ से आपको। एक लंबा करियर आपका इंतज़ार कर रहा है और जो आपके भीतर जोश का एक महासागर है जिसको हिलोरे मारते हुए हमने पहले भी देखा है और आज इस बातचीत में भी हमने देखा कि और बहुत पवित्रता से वो सामने आता है और बहुत सीधी और सच्ची और ईमानदार बात कहता है वो आपका व्यक्तित्व जिसमें ये सारे तत्व भरे हुए हैं। मुझे लगता है कि बहुत दिलचस्प होगा आपका आने वाला जीवन और बहुत प्रॉस्परस भी होगा बाय ऑल मीन्स, क्योंकि एक अच्छे अधिकारी से अधिक ज़रूरत है एक सच्चे, ईमानदार और संवेदनशील इंसान की, और संवेदनशील होने वाला ही व्यक्ति ईमानदार या अपने कर्तव्य परायण में, क्योंकि जो व्यक्ति की वैष्णव जन तो तेणे कहिए जो पीर पराई जाने रे, इतना सुंदर भजन है ये, तो दूसरों की पीड़ा को समझने वाला ही इंसान है। बहुत शुभकामनाएं देता हूं मैं आपको और बहुत धन्यवाद करता हूं इस बातचीत के लिए। ये थे गौरव तिवारी, 2010 बैच के आईपीएस ऑफिसर, मध्य प्रदेश कैडर। Afsarnama में इतना ही, अगली बार एक और अफसर को लेकर आपसे मुलाकात करेंगे। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।